नमस्कार साथियों, Sanskar Classes में आप सभी का स्वागत है। तो प्यारे साथियों, आज हम आप लोगों के लिए 25 बड़े ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं जो कि हर बार एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं। तो आपकी आने वाली एग्जाम BSTC 2023 के लिए क्लास रामबाण साबित होने वाली है। तो ध्यानपूर्वक आपको क्लास को देखना है और लास्ट में ये भी बताना है कि 25 क्वेश्चनों में से आप लोगों के कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो ये डेली की डेली आपकी क्लास 7 बजे होती है, तो ध्यानपूर्वक आप इस क्लास में जरूर जुड़ा करें 7 पीएम पर जो, जिससे कि आपका सिलेक्शन होने में कोई दिक्कत और परेशानी ना हो। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। मेरू नाम से निम्नलिखित में से किस प्रदेश को जाना जाता है? मेरू के नाम से किस प्रदेश को जाना जाता है? अरावली पर्वतीय प्रदेश को मेरू के नाम से जाना जाता है। Option number A right answer कर लेना है। जो राजस्थान में पाए जाने वाले प्राचीनतम शैल समूह हैं, बताइएगा प्राचीनतम शैल समूह, बताइएगा कौन से होने वाले हैं प्राचीनतम शैल समूह। तो देखिए इसका आंसर क्या कर लेना, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा, क्योंकि ये सारे के सारे राइट आंसर हो जाएंगे। अगला देखिएगा, जून माह में राजस्थान के उत्तर पश्चिमी भाग में देखिए न्यून वायु दाब रहता है। याद कर लेना है, न्यून जो वायु दाब रहता है ना, बिल्कुल ये हो जाएगा आपका सूर्य के ताप की अधिक प्राप्ति एवं समुद्र तट से दूरी के कारण है जो, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही होगा। राजस्थान में बीहड़ भूमि का सर्वाधिक विस्तार किस जिले में है? धौलपुर में, सवाई माधोपुर में, जयपुर में या भरतपुर में? बीहड़ भूमि का सर्वाधिक जो विस्तार है कौन से जिले के अंदर होगा? तो सबको पता होना चाहिए जो इसका आंसर होगा Sawai Madhopur. Option number B बिल्कुल सही होगा, सवाई माधोपुर के अंदर है जो। अगला देखो, सेवन घास किस जिले में विस्तृत रूप से उगती है? सेवन घास के बारे में बताना है। बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर या सीकर। सेवन घास। और हाँ, आपको घबराने की और परेशान होने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है, क्योंकि शानदार जब सेशन चल रहा हो। और याद रख लेना आज शाम को 9 बजे डेली की डेली 9 पीएम पर है जो, ठीक है। आप लोगों का मॉडल पेपर चलता है, मॉडल पेपर rajasthan gk का, rajasthan gk का मतलब मॉडल पेपर सारी चीज का जो, जिससे कि सिलेक्शन श्योर हो सके। सेवन घास किस जिले में विस्तृत रूप से उगती है? वो होती है आपकी जैसलमेर के अंदर होती है। अगला देखो, राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? देखिए एक तो प्रवेश द्वार होता है, एक आपका क्या होता है, सिंह द्वार होता है। प्रवेश और पूर्वी द्वार होता है ना, वो आपका भरतपुर होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को लिख लेना, प्रवेश और पूर्वी द्वार भरतपुर को कहा जाता है। सिंह द्वार कहा जाता है आपके अलवर को कहा जाता है। ये चीज आप लोगों को जरूर ध्यान रखना है। दौलत खां किस घराना के गायक थे? कमेंट कीजिएगा, दौलत खां किस घराना के गायक थे? जयपुर घराना, अतरौली घराना, रंगीला घराना, मेवाती घराना। बताइएगा कि दौलत खां किस घराना के गायक थे? तो देखिए ये अतरौली घराना बिल्कुल सही होगा आपका, अतरौली घराना एकदम राइट आंसर आप लोगों का हो गया है, अतरौली घराना है जो। राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा रेखा के साथ लंबाई के बढ़ते बढ़ते से घटते क्रम में राज्यों का निम्नलिखित में से सही क्रम क्या है? राज्यों का जो सही क्रम होने वाला है ना, वो क्या होने वाला है? तो देखिए आपका मध्य प्रदेश, हरियाणा, गुजरात, उत्तर प्रदेश और पंजाब है जो, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों को सही कर लेना है जो। राजस्थान में ढक्कन ट्रैप के शैल समूह विद्यमान है, बताइएगा। ढक्कन ट्रैप समूह के जो समूह विद्यमान है ना, झालावाड़ कोटा में, डूंगरपुर, उदयपुर में, नागौर, जोधपुर में, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा के अंदर, बताइएगा। तो देखिए सबको पता होना चाहिए, इसका आंसर होगा आपका झालावाड़ कोटा के अंदर, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए आपका लिख लेना है, झालावाड़ कोटा के अंदर है जो। राजस्थान के दक्षिणी पूर्व से उत्तर पश्चिम की वार्षिक देखिए वर्षा की मात्रा कम होने का कारण क्या है, ठीक है। इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और हाँ, अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम को Sanskar Classes ऑफिशियल को ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, क्योंकि डेली की डेली आपको वहाँ टेस्ट लिया जाता है Sanskar Classes ऑफिशियल जो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। दूसरी बात, अगर आप लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप को भी अगर ज्वाइन नहीं किया है, वहाँ भी आप लोगों के लिए बेस्ट बेस्ट चीज़ दी जा रही है, आपके लिए टेस्ट भी दिया जा रहा है, पीडीएफ नोट सारी चीज़ प्राप्त करा दी जाती है। तो यहाँ पर आपको ज्वाइन BSTC स्टूडेंट आप लोगों को लिखकर भेज देना, जिससे कि हम आपको सुविधा प्रदान कर सकें। देखिए वायु की आर्द्रता में कमी आना, वायु की आर्द्रता में कमी आना। राजस्थान में सास बहू का मंदिर, अरे आपको पता है ना सबसे ज्यादा लड़ाई किनके मध्य होती है, सास और बहू के मध्य में होती है। अब इनका मंदिर भी बना हुआ है, ये नागदा के अंदर बना हुआ है। कहाँ पर बना हुआ है ये? नागदा के अंदर सास बहू का मंदिर बना हुआ है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। राजस्थान राज्य के प्रथम राज्यपाल कौन थे, बताइएगा। राजस्थान राज्य के जो प्रथम राज्य राज्यपाल थे ना, वो कौन थे, सबको पता होना चाहिए। प्रथम राज्यपाल थे आपके गुरुमुख निहाल सिंह। क्या होगा लाडलो? गुरुमुख निहाल सिंह, एकदम बिल्कुल सही होगा। राज्यपाल थे गुरुमुख निहाल सिंह जो। मध्य प्रदेश के साथ राजस्थान के कितने जिलों की सीमा रेखा जुड़ी हुई है? एक भी क्वेश्चन को मिस नहीं करना है। मध्य प्रदेश के साथ राजस्थान के कितने जिलों की सीमा जुड़ी हुई है? देखिए 10 जिलों की सीमा आप लोगों की जुड़ी हुई है, ऑप्शन नंबर बी। राजस्थान की 1070 किलोमीटर लंबी पाकिस्तान की लंबी सीमा रेखा किस नाम से जानी जाती है? ओहो, बहुत ही गजब क्वेश्चन है। अरे रेड क्लिफ के नाम से जानी जाती है। कौन सी? रेड क्लिफ रेखा जो, ठीक है, सबको पता था ना इसके बारे में कि नहीं पता? राजस्थान में देखिए संभावित वाष्पोत्सर्जन, वाष्पोत्सर्जन की वार्षिक जो दर है ना सबसे अधिक किस जिले में है? डूंगरपुर, बांसवाड़ा, जैसलमेर या गंगानगर है जो। देखिए यानी कि वाष्पोत्सर्जन की जो वार्षिक दर है ना सबसे अधिक किस जिले के अंदर होगी? तो देखिए ये जैसलमेर के अंदर होगी। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों को लगा लेना है, जैसलमेर।
देखिए ढाई दिन का झोंपड़ा राजस्थान के किस प्रसिद्ध शहर में है? बताइएगा। ढाई दिन का झोंपड़ा ना, अढ़ाई दिन का झोंपड़ा, ठीक है। तो सबको पता है अढ़ाई दिन का झोंपड़ा आप लोगों का अजमेर के अंदर है, ठीक है। अजमेर की स्थापना वर्ष पता है आप लोगों को, 11 से 13 ईस्वी के अंदर अजमेर की स्थापना होती है, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है जो, ठीक है। चलो, राजस्थान के किस जिले में तहसीलों की संख्या सबसे कम है? देखिए तहसीलों की जो संख्या ना सबसे कम है, जयपुर में, उदयपुर में, जोधपुर में, जैसलमेर में। तो तहसीलों की संख्या सबसे कम कहाँ पर है? तो देखिए ये जैसलमेर के अंदर होगी, तहसीलों की संख्या सबसे कम है जैसलमेर के अंदर। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला भी है जैसलमेर। मरुस्थलीय, देखिए मरुस्थलीय क्षेत्रों में सर्वाधिक हानि जिन बालू का स्तूपों से होती है वे हैं, जिन बालू का स्तूपों से होती है ना, अनुदैर्ध्य, अनुप्रस्थ या हो जाएगा आपका परवलीय या बरखान। तो लाडले इसका बरखान आप लोगों को लिख लेना, ऑप्शन नंबर डी बरखान जो। अगला देखो, राजस्थान में भूमि उपयोग के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? भूमि उपयोग के संबंध में असत्य कथन के बारे में आप लोगों को बताना, बताइएगा जल्दी जल्दी। तो असत्य कथन कौन सा होगा? देखिए याद कर लेना आपका, प्रति भूमि के क्षेत्रफल में निरंतर कमी आई है। प्रति भूमि के क्षेत्रफल में क्या आई है? निरंतर कमी आ गई है, ठीक है। चलो, क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि जलवायु खंड कौन सा है? बताओ क्षेत्रफल की दृष्टि से। शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र कौन सा होगा? शुष्क पश्चिमी मैदानी क्षेत्र एकदम राइट आंसर होने वाला है। और घबराइएगा नहीं, अगर आप Sanskar Classes से जुड़े रहेंगे तो आपकी कामयाबी आपके पास रहेगी, ठीक है। चलो, राजस्थान राज्य देखिए हथकरघा विकास निगम की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? चलिए उस वर्ष का नाम क्या था? <clears throat> देखिए इस वर्ष का नाम था आपका 1984 के अंदर। कहां पर? 1984, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही कर लेना है। राजस्थान में सूचना तकनीकी पार्क कहां पर विकसित किया गया है? बताइएगा। सूचना तकनीकी जो पार्क है ना, ये कहां पर विस्तृत किया गया है, विकसित किया गया है सूचना तकनीकी पार्क? ये आपका जयपुर के अंदर विकसित किया गया है। सूचना तकनीकी पार्क कहां पर है? जयपुर के अंदर होगा, ठीक है। घबराओ ना जी, आपके लिए तो यार सब कुछ कर सकते हैं हम। ताल छापर और परिवहन वन क्षेत्र राजस्थान में कहां पर स्थित है? ताल छापर और परिवहन शेखावाटी क्षेत्र के अंदर। कहां पर? शेखावाटी क्षेत्र आप लोगों को लगा लेना, ऑप्शन नंबर बी एकदम राइट आंसर। राजस्थान में शुद्ध बोया गया क्षेत्र सबसे अधिक किस जिले में है? शुद्ध बोया गया जो क्षेत्र है सबसे अधिक किस जिले के अंदर होगा? ठीक है, ये आपका चूरू के अंदर है। यहाँ पर आपका ताल छापर काले हिरनों के लिए भी जाना जाता है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है लाडले बच्चों। और देखिए मैंने क्या कहा है, अगर इंसान ना, अगर कुछ भी करने के लिए क्षमता है तो उसके अंदर करना चाहिए, ठीक है। चलो, चलिए अगला क्वेश्चन देखो, राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कृषि जलवायु खंड कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से जो कृषि जलवायु खंड कौन सा होगा? देखिए आर्द्र दक्षिणी मैदानी क्षेत्र कौन सा होगा? आर्द्र दक्षिणी मैदानी क्षेत्र, ऑप्शन नंबर ए आप लोगों को छाप लेना है, क्योंकि एग्जाम के अंदर छपेंगे तो आप लोग मिस कर दोगे, इसलिए मैं बार बार आपको बोलता हूं। अभी आप लोगों का क्वेश्चन और ध्यानपूर्वक देख लेना और क्या बताना है कमेंट सेशन में जरूर बताना है। देखिए मध्यकालीन भारत में चित्तौड़गढ़ को किस नाम से जाना जाता था? मध्यकालीन भारत के अंदर विराट होगा, हाड़ौती होगा, खिजराबाद होगा या डेवर होगा? चलो बताइएगा। आंसर देख लेना आपका खिजराबाद, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा आपका खिजराबाद। ये तो मैंने आपको बता दिया। चलिए थर्टी कर लेते हैं। पहाड़ों की नगरी राजस्थान के किस स्थान को कहा जाता है? पहाड़ों की नगरी तो लाडले डूंगरपुर को ना, पहाड़ों की नगरी, अरे डूंगर मतलब पहाड़ ही पहाड़ होते हैं, वही आपकी पहाड़ों की नगरी कहलाता है। भोराट का पठार निम्नलिखित में से किस जिले में फैला हुआ है? भोराट का पठार है ना, बताओ भाई जल्दी जल्दी बताना भोराट का पठार। तो देखिए उदयपुर और राजसमंद के अंदर है भोराट है ना, उदयपुर और राजसमंद के अंदर भोराट का पठार होगा। राजस्थान में एक से अधिक बार बोया गया क्षेत्र सबसे अधिक किस जिले में है? नागौर में, हनुमानगढ़ में, कोटा में या बांसवाड़ा के अंदर? तो लाडले बच्चों इसका क्या हो जाएगा? Nagaur, option number A. Parbatsar Nagaur में मेला और किसका लगता है ये भी आप लोगों को बताना ही है, समझ गए हो? अब इसका आंसर तो आप कमेंट सेशन में बताना। राजस्थान के दक्षिणी और पश्चिमी, दक्षिणी पश्चिमी भाग में तापमान अपेक्षाकृत कम रहने का प्रमुख कारण क्या है? इसका आंसर आपको कमेंट सेशन में जरूर बताना है। और अगर आप लोगों ने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना। और डेली डेली आप लोगों को क्या करना है, सात बजकर सात पी एम पर आप लोगों के लिए बड़ी शानदार क्लास होती है, तो जुड़ जाया करें, ठीक है। और अब अपनी लाइव क्लास चलेगी तो उसमें भी आप लोगों को जरूर जुड़ जाना है। तो थैंक यू, धन्यवाद।